हेलो दोस्तों, मैं हूं अभिषेक, आपका सेल्फ रिपेयर GURUji. दोस्तों, जब भी हम लोग इंजन का काम करते हैं, कुछ भी रिबिल्ड करते हैं, तो सबसे जो टेंशन वाला काम होता है वो होता है कंपोनेंट्स को क्लीन करना। मतलब ओपन करना, असेंबल करना ज़्यादा टेंशन नहीं होता है, बट जो कंपोनेंट्स को क्लीन करने का जो टेंशन होता है वो बहुत ही ज़्यादा होता है। अब इस वीडियो में मैं आपको कुछ स्टेप्स बताऊंगा, कुछ मेथड्स बताऊंगा जिससे कि आप पार्ट्स को ईज़िली क्लीन कर सकते हैं। और बहुत सारा ऑप्शन मैं बताऊंगा और कैसे इंटरनल पार्ट, जैसे ये सब जो है ये इंटरनल पार्ट है, और जो बाहर का रहता है उसको कैसे क्लीन करते हैं, जो बाहर वाला बहुत ज़्यादा डर्टी होता है, सब कुछ पानी का यूज कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, या यूज़ करेंगे तो क्या प्रिकॉशंस लेना है, कौन सा केमिकल्स यूज़ करना है, सारा कुछ मैं बताऊंगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए और चैनल को सब्सक्राइब जो कीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो आपके लिए बनाऊँ तो नोटिफिकेशन मिल सके और आप उसे सबसे पहले देख सके। अभी देखिए दोस्तों, सबसे पहले कभी भी क्लीन किए तो इस तरह नहीं। अभी सबसे पहला जो मेथड मैं आपको बता रहा हूँ वो है इंटरनल पार्ट। तो दोस्तों इंटरनल पार्ट जो होता है इसमें ज़्यादा इम्प्योरिटीज़ नहीं रहता है। इसमें इम्प्योरिटीज़ क्या रहता है पहले वो समझिए। तो इसमें छोटा-मोटा कार्बन पार्टिकल और मेटल पार्टिकल चिपका रहता है। अब किस चीज़ से ये चिपका रहता है मैटर करता है। कोई भी अगर डर्ट है तो वो किस चीज़ से चिपका हुआ है। तो यहाँ पे जो ओल्ड गियर ऑयल या इंजन ऑयल, ये गियर का पार्ट है, तो वो सब, अ, चिपका रहता है। अ, मेटल पार्टिकल उस गियर ऑयल या इंजन ऑयल से चिपका रहता है। तो यहाँ पे अगर वो जो ऑयल है या गियर ऑयल है उसको अगर हम लोग हटा देंगे तो ये पार्टिकल्स, जो मेटल पार्टिकल है, ये खुद से बाहर आ जाएगा। ये देखिए, तो कुछ ऐसा हम लोग को करना है कि वो जो सॉल्वेंट हो वो डिसॉल्व कर दे। तो यहाँ पे आप पेट्रोल का यूज कर सकते हैं, डीजल का यूज कर सकते हैं, केरोसिन का यूज कर सकते हैं। और सबसे इफ़ेक्टिव कौन सा होता है? तो दोस्तों सबसे इफ़ेक्टिव जो कि मुझे लगता है, जो ज़्यादा स्मेल भी नहीं करता है, ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं होता और इफ़ेक्टिव होता है, वो होता है केरोसिन। बट केरोसिन आजकल जल्दी मिलता नहीं है, तो आप पेट्रोल का भी यूज कर सकते हैं। अब यहाँ पे इस तरह से नहीं आपको क्लीन करना है। इस तरह से आप क्लीन करेंगे तो क्या होगा कि एक साइड से जो डस्ट इम्प्योरिटीज निकल रहा है फिर वो इसमें बार-बार चिपकेगा। ये देखिए बार-बार चिपकेगा। तो ऐसा नहीं करना है आपको, पहले इसको हटाइए सब कुछ को, ठीक है। यहाँ पे एक और इस तरह का लीजिए। अब यहाँ पे इस तरह का जाली है और यहाँ पे देखिए ये तो जो भी डस्ट पार्टिकल है जो इसे क्लीन होता जाएगा वो अंदर बैठता जाएगा और इसमें कोई भी न्यू इम्प्योरिटीज आपका नहीं चिपकेगा। तो ये देखिए पहले मैं यहाँ पे इसको अच्छे से क्लीन कर रहा हूँ।
ठीक है, अगर आप चाहें तो बहुत सारा, और सबसे इम्पॉर्टेंट है दोस्तों कि यहाँ पे इस तरह का ग्लव्स आप यूज़ कीजिए। रबड़ वाला ग्लव्स आप यूज़ नहीं कर सकते हैं क्योंकि जो पेट्रोल होता है, केरोसिन में थोड़ा लेट से होता है, डीजल में थोड़ा लेट से होता है, बट अगर पेट्रोल का यूज़ कर रहे हैं तो जो रबड़ वाला ग्लव्स होता है वो बहुत ही जल्दी आपका डैमेज हो जाएगा, तो उसका यूज़ आप नहीं कर सकते। इस तरह का प्लास्टिक का 25 पैसा 30 पैसा बहुत ही चीप रेट में आपको मिल जाता है, तो इसका आप यूज कर सकते हैं। ये देखिए, तो यहाँ पे देखिए मैं यहाँ पे बहुत सारा पेट्रोल ले रहा हूँ एक ही बार में, ताकि अब मैं यहाँ पे क्लीन करता जाऊँ सारा कुछ। ये देखिए मैं यहाँ पे ले रहा हूँ और यहाँ पे क्या करूँगा मैं, सारा मैं इस तरह से क्लीन कर रहा हूँ। ये देखिए, इससे क्या होगा कि बहुत ही कम टाइम में आप सारे कंपोनेंट्स को अच्छे से क्लीन कर पाएंगे। ये देखिए, ये देखिए बहुत ही कम टाइम में ये आपका क्लीन होता चल जाएगा। ये देखिए, सब कोई को आराम से आप नहला दीजिए। ये देखिए, और जब ये क्लीन हो जाए तो इसको आपको सन में, धूप में थोड़ी देर रख देना है, ये खुद से आपका ड्राई हो जाएगा। उसके बाद का स्टेप मैं आपको बाद में बताऊंगा, बट पहले इसको आपको क्लीन कर लेना है, ठीक है। ये देखिए, सारा जितना भी टिथ होता है इसमें मेटल पार्टिकल चिपका रहता है, और अगर ये फिर से आप असेंबल करेंगे तो ये फिर वो मेटल पार्टिकल, क्योंकि गियर बॉक्स में यहाँ पे ये एक्टिवा का है, कोई भी आपका फिल्टर नहीं होता है मेटल पार्टिकल को ट्रैप करने के लिए, तो ये आपका घूमता रहेगा, घूमता रहेगा। जब जब आप ऑयल चेंज करेंगे तो थोड़ा बहुत आपका बाहर आएगा और बाकी घूमता रहेगा और कोरोजन करता रहेगा, सैंडिंग करता रहेगा। तो ये देखिए बहुत ही प्यार से अच्छे से क्लीन हो गया है, सब कुछ चमचमा गया है, ठीक है। और अभी क्या है देखिए, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो जितना इम्प्योरिटीज़ था वो नीचे बैठता चला गया। ये देखिए, देखिए वहाँ पे अगर आप देखेंगे तो जो मेटल पार्टिकल है नीचे, इसमें कुछ भी नहीं रहेगा, सब नीचे बैठता चला जाएगा। तो यही फ़ायदा होता है। इस तरह का एक अरेंजमेंट अगर कर लेंगे तो जो क्लीन होता जाएगा, मेटल पार्टिकल हेवी होता है तो नीचे बैठता जाएगा, ठीक है। तो एक मेथड आपका ये हुआ, ठीक है, पेट्रोल। और ये पेट्रोल क्या है ना कि कॉस्टली है, एक लीटर में आप सारे इंजन का पार्ट अच्छे से क्लीन कर लेंगे, बहुत ही प्यार से, बहुत अच्छे से, ठीक है। अब इसको क्या करेंगे हम लोग, ड्राई होने के लिए छोड़ देंगे। अब ड्राई होने के लिए ये नहीं कि इसको डस्ट ये सब पे कहीं भी रख देंगे। जब भी आप इसको रखिए तो ये देखिए एक अच्छे से टिश्यू पेपर पर यहाँ पे रख करके ही इसको कैरी कीजिए और इसको धूप में रख दीजिए थोड़ी देर के लिए बाद। उसके बाद नेक्स्ट क्या करना है मैं आगे बताऊंगा। इसको पहले धूप में ड्राई होने देते हैं। तो पहला मेथड हो गया पेट्रोल, केरोसिन, डीजल, ये सब जो सॉल्वेंट बेस्ड है वो है। वो क्या करेगा, आपका जो होल्डिंग ऑयल है या इंजन ऑयल है उसको हटा देगा और डस्ट पार्टिकल खुद से बाहर आ जाएगा। तो ये मेथड में एक चीज़ है कि बहुत फास्ट होता है, बहुत जल्दी काम होगा। बट इसका डिसएडवांटेज ये है कि सब कोई को पेट्रोल का स्मेल अच्छा नहीं लगता है, प्लस पेट्रोल कॉस्टली भी होता है। कॉस्ट का मैटर हटा भी दे, बट स्मेल जो होता है और वो जो इनहेल करते हैं आप पेट्रोल को, वो आपके बॉडी के लिए अच्छा नहीं होता। और ख़ासकर मुझे इस तरह का ग्लव्स पहनना बिल्कुल भी पसंद नहीं है, बहुत इरिटेटिंग लगता है। मजबूरी में पहनना पड़ जाता है कभी-कभी, अगर मुझे कोई चीज़ बहुत जल्दी क्लीन करना रहे तो मैं इसी मेथड का यूज़ करता हूँ। But most of the time, 99% of the time मैं क्या यूज़ करता हूँ तो दोस्तों मैं वाटर का यूज़ करता हूँ। अब वाटर से अगर डायरेक्टली आप क्लीन करेंगे तो ये नहीं होगा, ये डायरेक्टली आपका नहीं होगा। आप एक केमिकल या आप कह सकते हैं हर एक घर में यूज़ होता है, वो होता है आपका डिस्क वाशर लिक्विड। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो इस तरह का बहुत सारा लिक्विड आपको मार्केट में मिल जाएगा। अब इस लिक्विड का मैं यूज़ क्यों कर रहा हूँ, क्या फ़ायदा है इस लिक्विड का यूज़ करने से। अब देखिए दोस्तों, पीछे डिस्ट्रैक्शन होगा, थोड़ा बहुत साउंड इधर उधर से आएगा, अंडर कंस्ट्रक्शन एरिया है। तो इस लिक्विड का कैपेबिलिटी होता है कि जो भी ऑयल पार्टिकल है उसको ब्रेक कर देता है, उसको डिसॉल्व कर लेता है, या उसको आपका चिकनाई, अगर आप प्रचार देखेंगे तो देखेंगे कि उसमें बोलता है कि चिकनाई को हटा देता है। तो चिकनाई मतलब ऑयली, जो ऑयली यहाँ पे जो है वो हटा देता है। तो अगर ऑयल को हटा देगा तो ये आपका खुद से क्लीन हो जाएगा। तो यहाँ पे आप सिंपली इसको पानी में अच्छे से क्लीन कर लीजिए, रिंस कर लीजिए, और उसके बाद यहाँ पे आप डिस्क वॉशर का यूज कर सकते हैं। ये देखिए, और ये भी बहुत अच्छा क्लीन करता है, ये देखिए। और इसको जब भी आप अप्लाई करें तो एक बार कर लीजिए अच्छे से रिंस, उसके बाद आप दूसरे बार इसको फिर से अप्लाई कीजिए तो और ज़्यादा इफेक्टिव हो जाता है ये। और जितना डस्ट, इम्प्योरिटीज़ ये सब है, सब कुछ इसमें से हटा देता है। ये देखें बहुत अच्छे से। और यहाँ पे गियर को जब भी क्लीन कीजिए तो पूरा पूरे सरकमफ्रेंस में अच्छे से, ये देखिए, ये देखिए क्लीन कर रहा है ये।
तो ये जो मेथड है इसमें क्या है, थोड़ा सस्ता होता है और इसमें आपको फूलों का स्मेल आएगा और आपके हेल्थ के लिए डेंजरस नहीं है। बट हाँ, अगर एक दो पार्ट क्लीन करना है तो आप जल्दी से पेट्रोल से क्लीन कर सकते हैं, और वो भी अगर ओपन इन्वायरमेंट है, ज़्यादा जो इसका फ्यूम्स है वो आपको प्रॉब्लम नहीं कर रहा है तो आप कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे अगर आप इस लिक्विड से, डिश वॉशर लिक्विड से क्लीन करेंगे तो ये भी बहुत अच्छे से क्लीन कर देता है। अब इसको मैं बोलूँगा कि आप दो बार क्लीन कीजिए, एक बार तो आपने क्लीन कर दिया, एक बार और। ये देखिए जो भी इसमें चिकनाहट जो था, जो ऑयल्स था, जो कि पार्टिकल्स को होल्ड किया था, उसको ये हटा देता है। ये देखिए, तो ये है, तो इसको आप अच्छे से क्लीन करके रिंस कर सकते हैं। और जब इसको आप रिंस करें तो इसको कभी भी ऐसे ही नहीं रखना है, इसको जल्दी से आपको धूप में रख देना है ताकि ये ड्राई हो सके। और उसके बाद क्या करना है मैं आपको आगे बताऊंगा, ठीक है। पहले सारे कंपोनेंट्स को मैं अच्छे से क्लीन कर लेता हूँ, उसके बाद नेक्स्ट मैं बताऊंगा कि नेक्स्ट स्टेप क्या होगा। क्योंकि अगर ऐसे ही आप पानी वाला चीज़ रख देंगे तो इसमें रस्टिंग आ जाएगा। और ये इंटरनल कंपोनेंट्स है, इसमें बहुत जल्दी, बहुत जल्दी आप इमेजिन नहीं कर सकते हैं, दो तीन घंटा में ही रस्ट आपका पकड़ना स्टार्ट कर देता है, ठीक है। उसको आपको रेस्ट नहीं देना है। जैसे ही आप अगर कुछ दिन इसको छोड़ देंगे पानी में, इसमें रस्टिंग स्टार्ट हो जाएगा। तो इसको क्लीन करना है, रिंस करना है, धूप में डालना है और आगे का इसका प्रोसेस स्टार्ट कर देना है, जो आगे मैं आपको बताऊंगा। तो ये देखिए बहुत ज़्यादा ये क्लीन हो जाता है। ऐसा नहीं कि ये पेट्रोल से कम क्लीन होता है, नहीं, उससे अच्छा ही क्लीन होता है और आपका थोड़ा चीप भी पड़ जाता है और टेंशन भी नहीं रहता है कि पेट्रोल का स्मेल आप ले रहे हैं, उसका फ्यूम्स, उसका वेपर्स आपके आ, इसको कर रहा है। अभी देखिए ये तो क्लीन हो गया। अब इसको फिर से वही है, इसको टिश्यू पेपर पर डाल के इसको ड्राई होने के लिए छोड़ दिया। उसके नेक्स्ट स्टेप हम लोग देखेंगे आगे, ठीक है। अभी देखिए दोस्तों यहाँ पे ये वाला वाटर वाला मेथड सही है, आप कर सकते हैं, बट कभी भी ज़्यादा देर तक आप इसको पानी में नहीं छोड़िए। ये नहीं कि आप इसको पानी में छोड़ दिए और उसके बाद चले गए खाना खाने के लिए, उसके बाद रिटर्न आए तो इसमें रस्टिंग स्टार्ट हो जाता है।
तुरंत डिप करना है, जैसे मैंने उसको क्लीन किया और तुरंत उसको ड्राई करना है। उसके बाद आपको ब्लोअर से उसको ड्राई करना है। इसको ज़्यादा देर तक पानी में छोड़ना नहीं, अगर छोड़ेंगे तो रस्टिंग स्टार्ट होगा, तो वो फिर डैमेज हो जाएगा। अभी देखिए यहाँ पे ये बियरिंग न्यू है तो इसको आपको छोड़ना नहीं है ज़्यादा देर तक, क्योंकि ये बियरिंग फिर डैमेज करेगा। अभी देखिए एक चीज़ और है इसका लिमिटेशन, जब भी कॉम्प्लेक्स इस तरह का क्रैंक है ये सब है तो इसमें अंदर में बहुत सारा पानी स्टक होगा, ये सब बहुत सारा इसमें सर्किट्स आता है। तो इसको मैं बोलूँगा कि आप पेट्रोल से ही क्लीन कीजिए, ज़्यादा बेटर है, कॉम्प्लेक्स पार्ट है ये। तो आप ऊपर से तो ड्राई कर देंगे ब्लोअर से ये सबसे, बट अंदर कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत पानी रह गया तो फिर वो बियरिंग को डैमेज करेगा। तो यहाँ पे आपको इसको मैं बोलूँगा कि ये इस तरह का कंपोनेंट को अगर आप क्रैंक को रिबिल्ड नहीं कर रहे हैं और इसी को यूज़ करना है और थोड़ा लेट से यूज़ करना है, दो तीन दिन के बाद इंजन को असेंबल करना है, तो मैं बोलूँगा कि इसको आप पेट्रोल, डीजल या केरोसिन से ही क्लीन किए, वो वाला मेथड सही है। तो यहाँ तक आप समझ गए, ये सब को मैं क्लीन कर लेता हूँ, ड्राई होने देता हूँ। अब नेक्स्ट एक्सटर्नल जो कंपोनेंट्स होता है, जो इंजन का केसिंग होता है, उस पर बात करेंगे हम लोग। तो इंटरनल कंपोनेंट को क्लीन करना इजी है, बट यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये एक्सटर्नल चैम्बर है, ये सब है। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो बहुत ही ज़्यादा डर्टी है, बेल्ट का डस्ट, उसके बाद नीचे देखेंगे तो सैंड, ऑयल। अब यहाँ पे आप पेट्रोल से अगर इसको क्लीन भी करना चाहेंगे तो बहुत बड़ा बड़ा कंपोनेंट है, ये देखिए कितना डर्टी है ये। अब इसको आप क्लीन करेंगे भी तो कैसे क्लीन करेंगे, बहुत ज़्यादा पेट्रोल लग जाएगा और उतना ज़्यादा पेट्रोल अगर आप इनहेल करेंगे तो हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा डेंजरस होगा, बहुत ही ज़्यादा डेंजरस। तो यहाँ पे इसको क्लीन करने के लिए पहले इसको आप रिंस कीजिए प्रेशर वाशर से। मैं प्रेशर वाशर का यूज़ करता हूँ। अगर आपके पास प्रेशर वाशर नहीं है तो आप हॉट वाटर और ब्रश का यूज कर सकते हैं। पानी इसमें देते रहिए और इसको ऐसे ऐसे रिंस करते रहिए। ये जितना आपका डस्ट ये सब है, और यहाँ पे जो बॉन्डिंग है वो देखिए ऑयल के कारण तो यहाँ पे बॉन्डिंग है, बट यहाँ पे कोई भी ऑयल नहीं है, तो ये आपका प्योर सैंड है और ये प्रेशर से ही बाहर निकलेगा, या फिर जब आप इस पर आ, कुछ सोपी सब्सटेंस लगाएंगे तो ये ईजिली आपका बाहर आएगा। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए ये भी जितना है सबको को पहले प्रेशर वाशर से, मेरे पास एक प्रेशर वाशर है तो मैं उसी का यूज़ करूँगा। और यहाँ पे जो बियरिंग्स, जो बुश जो कि डैमेज है, जो कि आपको रिप्लेस करना है, यहाँ देखिए ये मुझे हटाना था, उसके बाद जो व्हील में था वो मुझे हटाना था, तो सब जितना जो रिप्लेस होगा बुश, ऑयल सील, इसको पहले ही हटा लेना है तो क्लीन करने में इजी होगा। अब लाइक यहाँ पे इस ऑयल सील को क्लीन करने में कितना एनर्जी, कितना टाइम वेस्ट जाता, बट इसे मैंने पहले ही हटा लिया है। पहले हटाने से फ़ायदा क्या हुआ कि इसे मुझे क्लीन ही नहीं करना पड़ेगा, ये न्यू ही लगेगा, ये न्यू ही लगता है। तो ये देखिए यहाँ पे मेरा स्पेस भी बन गया और क्लीन करने का टेंशन भी नहीं रहा। तो इसको हम लोग प्रेशर वाशर से क्लीन करेंगे। तो पहले मैं एक बार इसको अच्छे से प्रेशर वाशर से क्लीन करके लाता हूँ सारे कंपोनेंट्स को, और उसके बाद दिखाता हूँ कि क्या डिफरेंस है। एक बार में अच्छे से क्लीन नहीं होगा, उसके बाद नेक्स्ट स्टेप हम लोग लेंगे। और एक चीज़ मैं ऐड करना चाहूँगा कि जब भी आप प्रेशर वाशर के पास जाएं, उसके पहले जो भी लूज़ पार्टिकल्स है, लाइक यहाँ पे देखिए जो डॉवेल है ये लूज़ था तो इसे मैंने पहले ही निकाल लिया। अगर मैं नहीं निकालूंगा वॉशिंग के टाइम में आपका ये मिस हो जाएगा। तो इसको आपको ध्यान रखना है, किसी भी चीज़ को मिस नहीं करना। ये वाला बाहर नहीं आ रहा तो इसको ऐसे ही रहने देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये जो लूज सब्सटेंस है सबको निकाल लेना है। और यहाँ पे जब आप प्रेशर वॉशिंग के लिए इसको लाएं तो नीचे ऐसा नहीं कि आप नीचे फ्लोर पे रख दीजिए सीमेंटेड एंड ऑल, तो उससे क्या होगा कि इसका ये जो सरफेस है ये आपका डैमेज हो जाएगा। ये देखिए ये सब सरफेस आपका डैमेज हो जाएगा और फिर यहाँ से लीकेज का चांस रहता है। बहुत बार मैंने देखा है लोग ज़ोर से उसको पटक देते हैं, तो ये सरफेस अगर थोड़ा सा भी डैमेज होगा तो फिर ये बाद में प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। तो इस तरह का सीट्स का आप यूज़ कीजिए। अब ये सीट का क्या होता है कि जो भी इम्प्योरिटी से बाहर निकलेगा वो अंदर चला जाता है और ऊपर में आपका प्लास्टिक का सॉफ्ट पार्ट रहता है, तो कुछ भी ये डैमेज नहीं होने देता है। इस पर आप सेफली इस तरह से इसको ट्रस्ट करके रख सकते हैं, कोई बात नहीं है, ठीक है। तो अब मैं इसको अच्छे से क्लीन कर लेता हूँ अच्छे से इसको, उसके बाद मैं दिखाऊंगा कि क्या डिफरेंस आता है। यहाँ पे देखिए ये जो है पूरा ऑयल से सना हुआ है और यहाँ पे इसको भी हटाने का काम करेंगे हम लोग। तो तो अगर प्रेशर अच्छा रहता है तो बहुत हद तक ये क्लीन कर देता है बिना इसको हाथ लगाए। तो बाकी कंपोनेंट्स को भी अच्छे से क्लीन कर लेते हैं। ये सब कंपोनेंट का हालत देखिए प्रेशर वाशर के पहले, ये देखिए कितना ज़्यादा डर्टी है, कितना ज़्यादा सैंड और ये सब। ये देखिए अभी प्रेशर वाशर से ये सब धुल जाएगा। और ये भी देखिए पूरा बेल्ट का डस्ट, ये सब सेंट्रल क्लच का डस्ट। तो प्रेशर वॉशिंग के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो भी लूज डस्ट पार्टिकल ये सब था, ये सब क्लीन हो गया है। ये देखिए बहुत हद तक ये क्लीन हो गया है। जो भी इम्प्योरिटीज़ था वो आपका हट गया है। यहाँ भी देखते हैं, ये देखिए ये भी बहुत ब्लैक था, ये सही हो गया है। ठीक है, यहाँ पे भी बहुत ज़्यादा डस्ट पार्टिकल, सैंड पार्टिकल था, ये भी क्लीन हो गया है। यहाँ पे बेल्ट और क्लच का डस्ट था, वो भी क्लीन हो गया है। यहाँ भी अगर आप देखेंगे तो बहुत गंदा था, बहुत हद तक क्लीन हो गया, बट पूरा क्लीन नहीं हुआ है। तो अभी पूरा अगर क्लीन नहीं हुआ है तो यहाँ पे क्या करना है, जो डिस्क वाशर है इसको आपको लेना है, ठीक है, और इसको अच्छे से आपको थोड़ा पानी और ये ले करके इसको क्लीन करना है। और एक बात जो कि सबसे इम्पॉर्टेंट है वो है कि आपको सिर्फ और सिर्फ ब्रश का यूज़ करना है। मैंने देखा है बहुत लोग क्या करते हैं कि वो लोग ब्लेड का यूज़ करते हैं, हेक्सा का यूज़ करते हैं, पूरा स्क्रैच मार देते हैं। दोस्तों यहाँ पे एक बात समझिए, क्लीन मतलब क्या? क्लीन मतलब free from any dust and impurities. But यहाँ पे क्लीन का मतलब ये नहीं है कि यहाँ पे रगड़ के, ये देखिए कोई चीज़ से रगड़ा हुआ है, कोई यहाँ पे वायर या केबल होगा, इतना चमका नहीं देना है। देखिए दोस्तों एक बात को समझिए, जब ये फैक्ट्री से नया निकल के आता है तो उस समय ये इसका कास्टिंग वाला आता है, ये न्यू पीस रहता है। तो आप चाहेंगे कि वो वाला ब्यूटी तो आप इसमें पॉलिश कर रहे हैं, इसको रगड़ रहे हैं, ये वो नहीं, उसका कोई यूज़ ही नहीं है। मैंने देखा है बहुत सारे वीडियोस में लोग रगड़ रहे हैं ब्लेड से, वो आप स्पॉइल कर रहे हैं, इसमें स्क्रैचेस आ जाएंगे, डैमेज हो जाएगा और आप ये सरफेस को बहुत ही केयरफुली, ये जो सरफेस जो कि मेट करेगा इसको बहुत ही केयरफुली आपको क्लीन कर लेना है। जो भी आपका ये बॉन्ड रहता है, सिलिकॉन सीलेंट रहता है, अगर आप अच्छे से इसको क्लीन करेंगे उसी समय निकल जाएगा। इसके लिए आपको कोई ब्लेड, कोई ये सब का ज़रूरत नहीं है। और वर्स्ट केस में कहीं अगर नहीं निकला कुछ तो इस तरह का प्लास्टिक स्केल का यूज़ कीजिए, क्योंकि ये मेटल को डैमेज नहीं करेगा। तो इस तरह से आप इसको निकाल सकते हैं, बट कभी भी इस सरफेस को आपको डैमेज नहीं करना है। मैंने देखा है बहुत लोग ब्लेड ये सब का यूज़ करते नहीं, चमकने का कोई मतलब नहीं, क्लीन मतलब चमकना नहीं, क्लीन मतलब free from any foreign particle impurities. ये देखिए यहाँ पे अगर देखा जाए तो ये ऑलरेडी क्लीन है, थोड़ा बहुत इसमें अगर साइन चाहिए तो इसको एक दो बार आप विम लिक्विड से या कोई भी डिश वॉशर से क्लीन कर लीजिएगा तो ये पहले से बेटर लगेगा, ठीक है। ऐसा नहीं कि इसको आपको ब्लेड से रगड़ना है, सैंड पेपर से रगड़ना है, नहीं, वो कोई यूज़ नहीं है। और अननेसेसरी आप मेहनत भी कर रहे हैं और चीज़ भी स्पॉइल हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे दो बार इसको आप क्लीन कर लीजिए। पहली बार आप इसको आ, लगा करके क्लीन कर लीजिए, रिंस कर लीजिए, फिर से एक बार लगाइए और फिर से रिंस कीजिए दो बार। बहुत आपको प्यार आ रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है, हालांकि उसका कोई यूज़ नहीं है, बट फिर भी अगर बहुत अच्छा क्लीन आपको चाहिए तो इसको तीन बार आप क्लीन कर लीजिए। और एक चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे इसको लगाइए, पूरा ओवरऑल लगाइए, उसके बाद इमीडिएटली इसको रिंस कीजिए। ऐसा नहीं कि एक दिन के लिए आप छोड़ दे रहे हैं ओवरनाइट तो ये डैमेज करना स्टार्ट कर देता है सरफेस को, तो वो सही नहीं है। जस्ट इसको क्लीन कीजिए और इसको आप रिंस कीजिए। ये नहीं कि इसको रात भर छोड़ रहे हैं, ये नहीं, with in ten minutes twenty minutes इसको लगा करके आप इसको क्लीन कर लीजिए। और यहाँ पे मैं क्लीन कर लेता हूँ सारे सरफेसेस को। उसके बाद देखेंगे, दो बार मैं क्लीन करूँगा और दो बार रिंस करेंगे, उसके बाद देखेंगे कि क्या डिफरेंस निकल के आता है, ठीक है। और एक चीज़ का और ध्यान रखना है कि ये जो क्लीनिंग का आप काम करेंगे वो भी प्लास्टिक सरफेस पे करेंगे, या तो प्लास्टिक टेबल या इस तरह का स्टूल का यूज़ कीजिए, क्योंकि जब आप इधर उधर पलटेंगे और कंक्रीट सरफेस रहेगा तो ये सरफेस अगर डैमेज हो जाएगा तो सही नहीं है। तो ये छोटा-छोटा चीज़ भी बहुत मैटर करता है। और जल्दी से इसको रिंस कर लेना है और इसको ड्राई कर लेना है। अगर आप नहीं करेंगे, छोड़ देंगे, तो ये जो बियरिंग्स है जो कि मैं चेंज नहीं कर रहा हूँ या कुछ भी मेटल सरफेस है तो वो रस्टिंग होना स्टार्ट हो जाएगा। तो यही होता है पानी का मेरिट और डिमेरिट। जल्दी से उसको रिंस करना है with in ten to twenty minutes, नहीं तो फिर वो प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाता है। यहाँ पे जो इंजन हेड होता है इसमें बहुत ही हार्ड कार्बन डिपॉजिट हो जाता है। तो यहाँ पे पहले आप ट्राई कीजिए कि ब्रश, जो प्लास्टिक ब्रश है आपका, उससे आप क्लीन कीजिए, ठीक है, जितना हो सके।
आपको क्लीन कर लेना है। ये जो कार्बन डिपॉजिट, और कभी-कभी किसी-किसी इंजन में जब ऑयल बर्निंग बहुत ज़्यादा होता है तो ये बहुत ही हार्ड हो जाता है और बहुत ही मोटा डिपॉजिट रहता है। तो पहले आप ब्रश से क्लीन कर लीजिए और ये जो हेड का जो इनलेट एंड एग्जॉस्ट वाल्व है उसमें भी अच्छे से क्लीन कर लीजिए। इनलेट वाला में तो हमेशा पेट्रोल का आना जाना लगा रहता है तो ये तो प्रॉब्लम नहीं होता है, बट एग्जॉस्ट में थोड़ा सा कार्बन डिपॉजिट आपको देखने मिलेगा, तो अच्छे से क्लीन कर लीजिए इसको। और जो लास्ट में जो कार्बन जो कि ब्रश से क्लीन नहीं हो रहा है तो वहाँ पे आप हल्का सा, ये नहीं कि पूरा एकदम रगड़ देना है, नहीं, जहाँ पे आपका कार्बन डिपॉजिट नहीं जा रहा है वहाँ पे हल्का हल्का, ये देखिए, ये नहीं कि पूरा में आप रगड़ दिए उसको बर्बाद कर दिए, नहीं, हल्का हल्का स्क्रॉच ब्राइट का आप यूज़ कर लीजिए जहाँ पे रिक्वायर्ड है। और इतना ही रगड़िए कि सिर्फ वहाँ पे जो कार्बन डिपॉजिट है वो जाए। देखिए यहाँ पे जैसे क्लीन हो रहा है, सिर्फ कार्बन डिपॉजिट जाए। ये देखिए, ये देखिए यहाँ पे ये क्लीन हो रहा है। तो सिर्फ कार्बन डिपॉजिट को आपको क्लीन करना है। और कभी भी ये मत सोचिए कि एकदम न्यू जैसा चमका देना, ऐसा नहीं कि आप जो <laughs> इम्पोर्टेंट इसका जो ये है लेयर है उसी को जो भी आप हम लोग हटा रहे हैं वो हम लोग डस्ट को हटा रहे हैं, कार्बन को हटा रहे हैं, मेटल पार्टिकल जो चिपका हुआ है उसको हटाना है। ये नहीं कि हम लोग को पूरा चमकाने के चक्कर में इंजन को ही रगड़ देना है। मैंने देखा है कि बहुत लोगों को चमकाने के चक्कर में ब्लेड का यूज़ करते हैं, ये उतना चमका के क्या उससे कुछ वर्किंग का नहीं है, वो आपका टाइम, एनर्जी और जो इम्पोर्टेंट लेयर है उसको डिस्ट्रॉय कराइए। देखिए बहुत ही ईजिली ये क्लीन कर देगा। सिर्फ कार्बन, सिर्फ कार्बन डिपॉजिट जो है, जो लेयर जमा हुआ है बस उसी को हटा रहे हैं। ये देखिए अब मैं पानी अगर डालूं इस पर तो आप देखेंगे कि ये बहुत ही ईजिली आपका क्लीन हो गया। ये देखिए, ये देखिए, तो स्क्रॉच ब्राइट का लिमिटेड यूज़, ये देखिए पहले से बहुत ही क्लीन हो गया, थोड़ा बहुत और है तो जहाँ पर रिक्वायर्ड है हल्का सा इसको क्लीन कर लिए, ये आपका कार्बन डिपॉजिट निकल जाएगा। ये देखिए, ये देखिए, और हमेशा चमकाने के चक्कर से दूर रहिए, ये नहीं कि एकदम चमकना चाहिए और उसके चक्कर में आप रगड़ रहे हैं, रगड़ रहे हैं। यहाँ पे एग्जॉस्ट वाल्व है, इसको थोड़ा और अच्छे से क्लीन कर लेना है आपको। ये देखिए, ये देखिए, और ये जो विम होता है या जो भी कोई भी आप डिश वॉशर लीजिएगा तो उसको ज़्यादा देर नहीं छोड़ना है, यूज़ करना है रिंस करना है, यूज़ करना है रिंस करना है, ठीक है। तो इस तरह से आप क्लीन कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए सारे पार्ट्स को मैंने क्लीन कर लिया है। मोस्ट ऑफ द पार्ट्स को मैंने वाटर से ही क्लीन किया और ये बहुत अच्छे से क्लीन हो जाता है। ये देखिए, देखिए बहुत अच्छे से, कोई भी डस्ट इम्प्योरिटीज़ ये सब नहीं है। यहाँ पे चैम्बर देखिए सारा क्लीन हो गया है। ये देखिए अंदर तो ज़्यादा गंदगी नहीं रहता है, जो भी आपका पार्टिकल्स है वो बाहर आ जाता है तो नीट एंड क्लीन हो जाता है। और एक चीज़ दोस्तों आपको ध्यान देना है, मैंने देखा है बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स पे कि ये जो कलर है, देखिए जो नया जो होता है इंजन, ये बहुत ही नीट एंड क्लीन होता है, ठीक है, क्योंकि वो कास्टिंग करके, मैंने पहले भी बताया, वो कास्टिंग करके आता है। अब यहाँ पे आप कितना भी क्लीन कीजिएगा तो वो कलर नहीं आएगा। अब लोग क्या करते हैं कि वो ओरिजिनल वाला कलर लाने के लिए इसको रगड़ने लगते हैं बहुत ज़्यादा ब्लेड से। उसके बाद वो एक आता है ना, वो स्टील का आता है बर्तन मांजने वाला, उससे रगड़ने लगते हैं इसको चमकाने के लिए। अब वो अगर आप करेंगे तो चमकेगा, लेकिन बहुत सारा स्क्रैचेज आएगा और जो ये है आपका वो भी डैमेज होगा। तो कभी भी वो नहीं करना है। क्लीन मतलब free from any dust, metal particle, oil, ये सब अगर हो गया तो ये क्लीन है। ये देखिए ये क्लीन है। अब इसको चमकाने के चक्कर में इसको स्पॉइल नहीं करना है। ये देखिए ये क्लीन है, यहाँ पे कोई भी डस्ट पार्टिकल नहीं है, कोई भी इम्प्योरिटीज नहीं है, तो ये क्लीन है। और ये देखिए, तो इसको चमकाना नहीं है, अगर चमकाइएगा तो अननेसेसरी वेस्टेज ऑफ टाइम है, ठीक है। ये जो है मोर देन एनफ है। अब इसको अगर आप बहुत अगर मन कर रहा है, बहुत ज़्यादा मन कर रहा है, तो एक आपका स्क्रॉच ब्राइट आता है, उससे आप हल्का सा इसको ये कर दीजिए तो थोड़ा सा और क्लीन हो जाएगा, बट इतना मोर देन एनफ है। यहाँ पे जो वर्किंग है वो कभी भी इससे अफेक्टेड नहीं होने वाला है। जो बेस्ट पॉसिबल होता है ये है। इसको चमकाने के लिए इसको स्पॉइल नहीं करना है, ब्लेड से ये सबसे रगड़ रहे हैं, नहीं, वो सही नहीं है। और जो सबसे बड़ा जो आपका प्रॉपर्टी है यहाँ पे वो है इसका ये जो सरफेस, जो मेटिंग सरफेस है ये है। और अगर आप ज़्यादा इधर उधर उसको रगड़ेंगे, ये करेंगे वो करेंगे, तो मे बी कि आप इसको भी डैमेज कर देंगे, और थोड़ा भी डैमेज होगा तो फिर ऑयल का लीकेज आपका स्टार्ट हो जाता है। तो क्लीन का मतलब free from any dust, metal particle, oil, grease, ये सबसे फ्रीडम, ठीक है। ये नहीं कि एकदम चमक रहा है वही क्लीन, ऐसा नहीं है, ये मोर देन एनफ है। अब नेक्स्ट क्या करना है, पहले तो आपने इसको सन ड्राई कर लिया, अब नेक्स्ट करना है कि आपको एक छोटा सा इस तरह का ब्लोअर टाइप का लेना है, ठीक है, और हीट गन कुछ भी ज़्यादा हीट नहीं करना है, ये नहीं कि रेड हॉट कर दिए। और उसके बाद जितना भी ये सब पार्ट्स है इसको आपको ड्राई कर लेना है। ये देखिए अच्छे से, पहले तो आपने अभी बहुत ज़्यादा हॉट क्लाइमेट था, मैंने धूप में रखा, पहले ऑलरेडी इसमें नाइन्टी परसेंट वाटर फिनिश हो चुका है, इसमें से उड़ चुका है, इवापोरेट कर चुका है। अब थोड़ा बहुत जो है उसको आप हीट गन के हेल्प से या ब्लोअर के हेल्प से इसको ड्राई कर लीजिए, ठीक है। अच्छे से इसको ड्राई कर लिए हर एक पार्टी पार्ट्स को। और जब ये ठंडा हो जाए उसके बाद तो हमने क्लीन कर लिया, हमने ड्राई कर लिया। अब ये जब ठंडा हो जाए तो इसको आप इस तरह से अच्छे से फोल्ड करके अगर इमीडिएटली उसी समय यूज़ करना है तब तो आप इंजन में फिट कर दीजिए, कोई टेंशन नहीं है। But suppose after two three days आपको इसको यूज़ करना है तो इसको आपको इस तरह से टिश्यू पेपर में बहुत ही सस्ता आएगा, इसमें इस फोल्ड करके आप रख लीजिए, ठीक है। अच्छे से कहीं पे आप स्टोर कर लीजिए। जैसे कि मैं भी अभी किसी कंटेनर में जितने भी पार्ट्स हैं उसको स्टोर कर रहा हूँ, ये देखिए। तो एक बड़ा सा आप ले लीजिए और यहाँ पे सब कुछ को अरेंज करके रख लीजिए। कुछ भी आपका इधर उधर ये नहीं कि इधर फेंका हुआ है उधर फेंका हुआ है, फिर से उसमें डस्ट आ रहा है, फिर से आपको क्लीन करना पड़ा। और सपोज बहुत दिन के बाद आपको इसको यूज़ करना है तो यहाँ पे थोड़ा सा डब्ल्यू डी फोर्टी अप्लाई कर लीजिए या थोड़ा सा आप यहाँ पे इंजन ऑयल अप्लाई कर लीजिए। लेकिन अगर आप बहुत दिन के लिए इसको स्टोर कर रहे हैं और रेनी सीजन है तो इसमें रस्टिंग स्टार्ट हो जाएगा। तो ड्राई होने के बाद भी इसमें रस्टिंग हो जाता है। अगर रेनी सीजन है, हवा में बहुत ज़्यादा, तो उस समय आपको इसमें थोड़ा सा ऑयल अप्लाई कर लेना है, थोड़ा सा स्टिकी फील होगा, बट सेफ्टी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। But most of the time ये होता है कि आपने क्लीन किया और इमीडिएटली इंजन रिबिल्ड कर रहे हैं तो वहाँ पे आप इसको यूज़ कर लीजिए और बेस्ट रहता है। और एक चीज़ जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो ये, लाइक यहाँ पे ये जो है आपका गियर केसिंग है। अब यहाँ पे ये सब जो बियरिंग है ये बहुत ही अच्छे कंडीशन में है, तो ये बियरिंग को आपको ऐसे ही नहीं छोड़ना है, ठीक है। आप इसको ड्राई करें, बट मे बी कि थोड़ा बहुत अगर वाटर पार्टिकल अंदर रह गया तो वो प्रॉब्लम करेगा। तो इमीडिएटली जो ओल्ड बियरिंग्स है जिसको आपको चेंज नहीं करना है वहाँ पे या तो डब्ल्यू डी फोर्टी स्प्रे कर लीजिए, या फिर अगर डब्ल्यू डी फोर्टी स्प्रे नहीं करना चाहते तो उससे भी बेस्ट सॉल्यूशन है, आप यहाँ पे थोड़ा सा आप इंजन ऑयल अप्लाई कर लीजिए, ठीक है। ज़्यादा नहीं कि पूरा इधर उधर गंदा हो, थोड़ा थोड़ा आप अगर इंजन ऑयल अप्लाई कर लेंगे ना तो ये आपका बेस्ट रहेगा, कोई भी रस्टिंग ये सब का टेंशन नहीं रहेगा। और अगर आपने इसको ऐसे ही छोड़ दिया, जब भी आप क्लीन कीजिए पानी से तो उसको छोड़ना नहीं है, तुरंत उसको धूप में डालना है और जब पानी सब निकल जाए फिर से उसको ड्राई करना है अच्छे से। और इमीडिएटली ये सब जो काम है विद इन हाफ आवर या मैक्सिमम वन आवर के अंदर कर लेना है। अब देखिए यहाँ पे ये बेरिंग आपका सिक्योर हो गया, ठीक है। अब इसको आप क्लीन प्लेस पे आराम से स्टोर कर लीजिए और जब आपको असेंबल करना है इसको असेंबल कीजिए तो इस तरह से। और सर्विस सेंटर में भी मैंने आपको बताया कि लोग वाटर का यूज़ करते हैं क्योंकि वाटर एक बहुत ही चीप एंड बेस्ट है और सही रहता है। ये देखिए तो दोस्तों, अगर आप भी कोई इंजन का काम कर रहे हैं, कुछ इस तरह का कर रहे हैं, तो उसमें जो क्लीनिंग वाला पार्ट है बहुत इंपॉर्टेंट है। और मैं अगर अपनी बात कहूँ तो सबसे जो टफ काम लगता है मुझे वो होता है क्लीनिंग। इंजन को ओपन करना इजी है, असेंबल करना इजी है, बट सबसे ज़्यादा जो टाइम जाता है और सबसे ज़्यादा जिसमें आ, मुझे बोरिंग फील होता है वो होता है क्लीनिंग पार्ट। तो इसको आप सिंपल कीजिए, अगर एक एक पार्ट करके क्लीन करेंगे तो बहुत ज़्यादा, एक ही बार सबको क्लीन कीजिए। और ये जो वाटर का मेथड, जो वाटर जेट होता है वो बहुत हेल्पफुल होता है, क्योंकि अराउंड seventy to eighty percent dirt को ऐसे ही वो वाटर के हाई प्रेशर से निकाल देता है। एक अच्छा अगर आपके पास प्रेशर वाशर है मतलब बहुत ही ज़्यादा हेल्प आपको मिलेगा। और नहीं है तो फिर आप गीज़र का हॉट वाटर यूज़ कर सकते हैं। हॉट वाटर से जो भी ऑयल है बाहर निकल जाता है ईज़िली। तो इस तरह का, और हाथ का थोड़ा ख्याल रखिएगा, हमेशा ग्लव्स का यूज़ कीजिए और सेफली आप यूज़ कीजिए। और ये जो एजेस होता है बहुत डेंजरस होता है, तो जब भी इसको हैंडल कीजिए तो ग्लव्स के साथ कीजिए। कभी-कभी ये हाथ को डैमेज कर सकता है, कट सकता है और हेवी पार्ट्स रहता है, तो इसका आपको ख्याल रखना है। तो दोस्तों यही था इस वीडियो में, और आपने देखा कि कैसे आप इंजन के पार्ट्स को या बाकी जो पार्ट्स होते हैं मोटरसाइकिल स्कूटर के, उसको कैसे क्लीन कर सकते हैं। अगर सही से आप करेंगे तो ईज़िली हो जाता है और आपका जो इंजन क्लीन रहेगा और उसको असेंबल करेंगे तो उसको असेंबल करने में बहुत मज़ा आता है और एक लंबे टाइम के लिए वर्किंग रहेगा। तो दोस्तों प्लीज़ लाइक किया, अपने दोस्तों में शेयर की, चैनल सब्सक्राइब करो, साथ में उस बेल आइकन को प्रेस किया ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो आपके लिए बनाऊँ तो नोटिफिकेशन मिल सके और आप उसे सबसे पहले देख सके। And at last thank you, thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट में।